देखो, पढ़ो इसे, पढ़ो पढ़ो, आ जाओ, बैठ जाओ अब, अरे आ जाओ भैया। बाद उन्होंने कट ऑफ बताया है कि पीटी में कितना गया था, मेंस में कितना गया था और फाइनली कट ऑफ कितनी हुई है, कितने पे कौन सा आदमी सेलेक्ट हुआ है। तो ये क्या है, यह है सिविल सर्विस एग्जामिनेशन 2023 का मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स, मतलब कितने नंबर पर आप क्वालिफाई कर रहे हैं, किस किस पर्सपेक्टिव में क्वालिफाई कर रहे हैं, प्रीलिम, मेन और फाइनल रिजल्ट किस पर्सपेक्टिव में आया। अब देखो, ये सोचने वाली बात है कि पीटी के लिए, समझ से UPSC की बात हो रही है कि यूपीएससी प्रीलिम्स का जो जनरल का कट ऑफ है वो कितने नंबर गया है, है? 76 नंबर, ये मार्क्स है, क्या है ये? तो कितने क्वेश्चन है, कितने क्वेश्चन, मतलब कि 100 में से जिस जनरल बच्चे ने 30 क्वेश्चन सही किए होंगे वो क्या क्वालिफाई कर गया। ये थोड़ा अजीब सा नहीं लग रहा है, ये कुछ अजीब सा नहीं लग रहा है कि जनरल की है कितनी, किसकी कट ऑफ है, जनरल की कट ऑफ है, वो भी किस चीज की, यूपीएससी की 100 में से 38 क्वेश्चन काट पीट के। अभी मैं अभी बता रहा था कि जनरल वाला अगर 45 से 50 के बीच में करता है, अभी तक यही ट्रेंड था कि मैंने बताया था अभी शुरू में ही ऑप्शन में बताया कि 45 से 50 के बीच में करेगा तो उसको पीटी क्वालिफाई मान ले। अब ये बात पुरानी हो गई, अभी फिलहाल अभी जस्ट इस टाइम से इन्होंने ये दिया, इससे वो बात पुरानी हो गई। अब क्या अपडेशन है, अपडेशन ये है कि अगर आप 38 क्वेश्चन करते हो 100 में से तो आप क्या क्वालिफाई कर जाओगे, कौन करेगा, वो भी जनरल। और देखो ये ईडब्ल्यूएस वाले, मतलब कितने को ईश्वर बचाए ने, और ये फिर पर्सनली विद डिसेबल, वो तो बात की बहुत बात की बातें हैं। फिलहाल ये सोचने वाली बात है कि एक ओबीसी, सुनो, एक ओबीसी का आदमी, ओबीसी कैटेगरी का आदमी अगर 37 को, अच्छा देखो जनरल ओबीसी में एक क्वेश्चन का अंतर है, कितने का, मतलब अंतर भूल जाओ कि आप ओबीसी हो जनरल हो, जनरल की तैयारी करनी पड़े, मतलब कि आप अगर 38 क्वेश्चन पीटी में जिसने सही किए होंगे उसका क्या क्वालिफाई हो गया है, प्रीलिम्स क्वालिफाई हो गया। और क्या?
33% marks as 23। कह रहे 2023 का जो हमने नोटिफिकेशन निकाला था Upsc का, उसके पर्सपेक्टिव में, जल्दी बैठो बहुत काम की बात चल रही है। जो नोटिफिकेशन निकाला था उसका नियम नंबर 15 के अनुसार CSAT क्या था, ये जीएस पेपर 2 का मतलब क्या है, CSAT, ये CSAT था। तो CSAT में कितने परसेंट चाहिए थे, 33%। वो तो जिसने CSAT क्वालिफाई किया होगा, समझो इस बात को, जिसने CSAT क्वालिफाई किया होगा और उसके बाद इतने इतने क्वेश्चन सही करे होंगे, वो क्या माना गया होगा, Upsc. मतलब कि पेपर कौन सा टफ था, मतलब कि ये ऐसा नहीं है कि जीएस में लोगों को इससे ज्यादा नहीं आ रहा होगा, उन्हीं लोगों का पीटी क्वालिफाई हुआ है जिन्होंने क्वालिफाई किया है क्या, CSAT. मान लो मेरे यहाँ 38 नहीं 48 नंबर थे, कितने, और मेरा CSAT क्वालिफाई नहीं था तो मैं पीटी क्वालिफाई, मतलब पहले Upsc CSAT ही क्वालिफाई देखती है, उसके बाद Upsc को ऐसे लोग कम मिले जो CSAT क्वालिफाई थे। जीएस में उन्हें बाद में उस नंबर को उठाना पड़ा जो CSAT क्वालिफाई थे, उस नंबर वालों को उठाया तो ये कट ऑफ गई उनकी। समझ आई बात? मतलब कि जो CSAT पे काम कर रहे हैं वो जीएस में बहुत अच्छा, अगर आपने CSAT पे काम किया तो ही आप क्या क्वालिफाई माने जा रहे हैं। फिलहाल UPSC सीएसई प्रीलिम्स एग्जामिनेशन किस तरफ चला गया है, तो सीधा सा भाई सीधा बोल दो कि कौन सी भर्ती करनी है, <laughs> यही लेने हैं, सीधा मतलब है, ठीक है। इसलिए केवल जीएस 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 करने से कुछ नहीं होने वाला। क्या पढ़ो, मतलब कि आप ये सोचो कि सी जीएस में जो रहे हैं वो CSAT में नंबर नहीं ला रहे हैं, तो उनके नंबर से कट ऑफ बनी नहीं रही है। जो जीएस में जितने नंबर ला रहे हैं और अगर CSAT में क्वालिफाई हो रहे हैं उनके पर्सपेक्टिव में क्या बन रही है, कट ऑफ बन रही है। फोकस कहाँ करना पड़ेगा, इसका ये मतलब निकल रहा है कि ये CSAT, और इसका ये भी मतलब निकल रहा है UPSC का पेपर टफ है। क्या है, जीएस भी अपने आप में, लेकिन टफ है तो फिर कट ऑफ भी कम है। अगर ठीक ठाक पढ़ लो तो आसानी से ये ट्रेंड सेट हो। अब इसके ऊपर आने की उम्मीद मुझे नहीं, इसके नीचे ही रहने की उम्मीद है। मतलब अगर आप 24 का 25 का देना चाहते हैं तो आप ये मान लो ये वाली कट ऑफ मैक्सिमम बढ़ के 45 पहुंचेगी और ये वाली मैक्सिमम बढ़ के 44 पहुंचेगी। मैक्सिमम की बात कर रहा हूँ। अगर आपने ये गणित बैठा दिया 24 में अगर किसी को देना है 25 में, अगर ये दिमाग में बैठा लो कि 40 से 45 की जनरल की बात हो रही है किसकी, अगर 40 से 45 के बीच में अगर आप नंबर ला रहे हो तो आप UPSC प्रीलिम क्वालिफाई कर रहे हो और आप जाके कहाँ बैठोगे, समझ आएगा।
फोकस कहाँ करना है? अभी सुबह पूछ रहे थे क्या सर एससी कैटेगरी की क्या हालत है, देखो एससी का तीस क्वेश्चन सही कर दे सौ में से कितने, मतलब आप ये सोच, उम्मीद है, मुझे ऐसा लगता है कि चौबीस से पच्चीस क्वेश्चन आप ठीक में पढ़ने पे, अगर आप ऐसे क्लासरूम साल भर पढ़ रहे हैं और आप ऐसे चले जाओ और ऐसे जाके अगर आप दे आओ तो चौबीस पच्चीस क्वेश्चन हो जाते हैं। समझ आई बात? तो इसका मतलब है कि UPSC आपसे ये नहीं चाह रही कि बहुत पढ़ो, चाह रहे हैं जितना पढ़ो सो चुपचाप से पढ़ो और बहुत मेहनत नहीं करो, इतना ले आओ केवल। और ये कौन है, पीडब्ल्यू वन टू थ्री फोर फाइव कई टाइप के होते हैं। आप देखो कट ऑफ कितने के, चार बीस क्वेश्चन कर, कितना सोचो बीस क्वेश्चन लो, बीस क्वेश्चन यहाँ कर लो, बीस बीस क्वेश्चन करने पे आपको है UPSC. लेकिन इस जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो क्या है, ये चैलेंज है कि कैसे स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। और मुझे ऐसी उम्मीद है कि आप लोग पढ़ रहे हैं, छह छह महीने आठ आठ महीने से पढ़ ध्यान दिया होगा, और अगर नहीं ध्यान UPSC की क्वालिटी उसकी बात हो रही है, ये तो भूल जाओ। इसलिए कहाँ फोकस करो, सैटरडे संडे कम से कम CSAT पर ध्यान आपको देना। माइक में आवाज नहीं आ रही है, आपको कैसे पता है? हाँ हो कोई ना, समझ नहीं आता तो क्या करो, ये समझ कि क्या एनालिसिस हो रहा है। पेपर अगर बहुत टफ है तो भी एग्जाम निकालना टफ नहीं है, केवल स्ट्रेटजी के साथ अगर आप पढ़ोगे। और ये रिजल्ट बाद में आता है, कब आया है, जबकि सब कुछ हो गया। तो मतलब कि जनरल की कट ऑफ अड़तीस मार्क्स, ओबीसी की थर्टी सेवन, ईडब्ल्यूएस की थर्टी फोर, एससी की और एसटी की, और उसके बाद जो ये कैटेगरीज हैं वो तो बीस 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 क्वेश्चन पे ही अपना मामला हो गया। मतलब आप इस टाइप से तैयारी करो कि जनरल वाले चालीस से पैंतालीस क्वेश्चन ठीक कर दो काट पीट के, और CSAT क्वालिफाई कर जाओ। क्या जीएस में चालीस से पैंतालीस और CSAT आप पीटी क्वालिफाई हो गए। सौ की बात हो रही है ये। अगर आपने अब वही वाली बात थी कि सत्तर भी अटेम्प्ट करोगे और उसमें से बीस गलत कर दो तो भी आप क्वालिफाई। अगर अस्सी भी कर रहे हो और चालीस भी गलत कर दोगे, पैंतीस भी कर दोगे तो भी हाँ। लेकिन असल में मामला यहाँ गया है अब किधर, CSAT में। ये बाकी बहुत लेंदी पेपर था अपने आप में, बात समझ आई। तो ये हुई किसकी बात, यूपीएससी प्रीलिम्स की बात हुई है। ये मार्क्स की कट ऑफ है टू हंड्रेड में से, इसमें से जिन लोगों ने इतने मार्क्स लाए, इतने ये अपनी अपनी कैटेगरी में, उन्होंने क्या क्वालिफाई किया, प्रीलिम्स क्वालिफाई किया और फिर वो मेंस के लिए चले गए। आप इससे ज्यादा ले आओ, नब्बे ले आओ, उससे कोई लेना देना नहीं है। पीटी के नंबर फाइनली जुड़ने नहीं है, ठीक है। और थ्री कुछ फाइव मार्क्स का हो रहा है, ठीक। को इस, ये केवल क्वालिफाइंग में, इसमें आपको 200 मार्क्स से कितने मार्क्स लाने हैं? 33%, मतलब 66 मार्क्स लाने हैं आपको, राइट। और क्वेश्चन 27 सही करने हैं। अगर 80 में से आपने 28 क्वेश्चन सही कर दिए निगेटिव करके तो आप CSAT क्वालिफाई हैं, और अगर आपने यहाँ काट पीट के 40 कर दिए तो आप प्रीलिम्स क्वालिफाई कर गए। अब बताइए, बहुत पढ़ने का एग्जाम है या स्ट्रेटजी का एग्जाम है? बाकी जो आप देखना टॉपर्स को सुनना बार बार, वो क्या बोलते हैं? रणनीति, रणनीति। वो क्या है रणनीति? तो ये रणनीति है, और ये लोग आप देखते नहीं हो। जब हम भी तैयारी करते तो हम भी नहीं देखते थे, ठीक है। ये तो बस मैं बैठा हूं तो मैं रिजल्ट के बाद क्या होना है वो मुझे पता है कि अब क्या क्या आएगा, उससे क्या क्या आगे पता चलेगा, ठीक है। ये जीवन का एक संघर्ष है कि कुछ पता ही नहीं होता था तब, तो ये सब यूट्यूब भी नहीं था, आजकल तो तुरंत यूट्यूब पे कुछ ना कुछ आ जाता है, राइट। अब पता ही नहीं चलता था, बाद में फिर कभी पता चलता था कि इतनी बुरी हालत है, समझे आप। तो कुल मिला के क्या करो, फोकस करो स्ट्रेटेजिकली तैयारी करने की, बात समझ आई। अच्छा, ये हुई किसकी बात? पीटी की। कौन सी बात? मेंस। अच्छा नहीं आ रही है, अखिल को भेजो। अखिल क्या समझ आया? तब तक हम लोग बात कर लेते हैं ऐसे। क्या समझ आई बात? अखिल आवाज नहीं आ रही, देखो। अच्छा, ऐसा क्यों करते हैं ये लोग, बाद में क्यों देते हैं कट ऑफ? हम्म, आवाज नहीं आ रही है? आ रही है, ठीक है। ऐसा क्यों करते हैं, बाद में क्यों देते हैं? हाँ, इसलिए देते हैं कि बीच में सरदर्द उन्हें नहीं चाहिए। जब पूरी प्रोसेस हो गई, अब जैसे जो प्रॉब्लम है सो वो कोर्ट जाए, सो बाद में देखा जाएगा, फिलहाल भर्ती उन्होंने स्टार्ट कर दी, ठीक है। <clears throat> तो पीटी वाली बात समझ आई। अच्छा, ये मिनिमम मार्क्स है, कौन से मार्क्स है? मिनिमम। अच्छा, ये क्या है? जिन्होंने अपने अपनी कैटेगरी में इतने नंबर लाए सो वो मेंस क्वालिफाई कर गए। मेंस होता कितने नंबर का है वो? है 1750 नंबर का होता है मेंस। कितने नंबर का होता है? इसमें भी दो पेपर क्वालिफाइंग होते हैं हमारे, कौन कौन से? हिंदी और इंग्लिश। जैसे CSAT में आप क्वालिफाई करोगे, में क्वालिफाई करने के बाद ही आपकी जीएस की कॉपी चेक हो रही है और उसमें जितना मार्क्स होगा उस बेसिस पर कट ऑफ डिसाइड होगी। ऐसे ही आपके यूपीएससी सीएसई मेंस एग्जाम में आपकी मेंस में 9 पेपर होते हैं। कितने पेपर? उसमें से 2 पेपर कौन से पेपर हैं? कंपलसरी पेपर है, क्वालिफाइंग पेपर है। वो पेपर ही अगर आप क्वालिफाई करोगे तब फिर आपकी और भी कॉपी चेक होंगी और और वहां बहुत शानदार मार्क्स तो भी आप मेंस क्वालिफाई नहीं माने जाएंगे। अभी 33% क्वालिफाई को चाहिए।
आपका एक हिंदी कंपलसरी पेपर होता है और एक इंग्लिश। इंग्लिश सभी के लिए कंपलसरी है। हिंदी हिंदी बेल्ट वाले हिंदी ले सकते हैं और बाकी भाषाओं वाले जो हमारी आठवीं अनुसूची में जो भाषाएं हैं बाईस, उनमें से कोई एक ले सकता है। अगर कोई आसाम का है तो आसामी ले सकता है, कोई महाराष्ट्र का है तो मराठी ले सकता है, बांग्ला वाला है तो बांग्ला भाषा बंगाली ले सकता है। लेकिन इंग्लिश सबके लिए, तो इंग्लिश में क्वालिफाई करना है। और उसके बाद आपके जो सात पेपर बनते हैं उनके बेसिस पर क्या बनता है आपका, फिर ये ये कट ऑफ बनती है। ये मेंस की कौन सी कट ऑफ है? मिनिमम कट ऑफ है। मतलब सत्रह सौ पचास में से जिस आदमी के कितने मार्क्स आ गए होंगे, इतने आ गए होंगे, उसने क्या क्वालिफाई किया है? जनरल कैटेगरी में मेंस क्वालिफाई किया। वो किसके लिए बुला लिया गया? वो इंटरव्यू के लिए बुला लिया। ऐसे ओबीसी में सात सौ छह, कितने मार्क्स का गैप है, समझे? ऐसे ये सॉरी ईडब्ल्यूएस, ये क्या है? आप देखो कि दोनों ही मैटर में ओबीसी के पर्सपेक्टिव में किसी कट ऑफ कम है, ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ कम है। ये देखो केवल छह सौ चौरानवे नंबर पर किसको बुला लिया गया इंटरव्यू के लिए। अब देखो अगर मान लो मेरे सात सौ इकतालीस है, ध्यान से समझना इस बात को, मेरे कितने नंबर हैं? मेरे सात सौ इकतालीस हैं मेरे, और आप में से किसी एक आदमी के नंबर हैं आठ सौ पचास, यही कितने इंटरव्यू के लिए दोनों को बुलाया जाएगा, है ना, बुलाया जाएगा कि नहीं? और मेरे कितने नंबर ज्यादा हैं? लगभग सौ, है ना, सौ नंबर ज्यादा है। मैंने ऑलरेडी, अच्छा किसी के यहाँ नौ सौ आए हैं मान लो, और किसी के सात सौ इकतालीस आए हैं, तो मेरे डेढ़ सौ नंबर, ठीक है। अगर ऐसा है तो इसका मतलब है मैं कितने नंबर की लीड लेके चल रहा हूं। अगर इंटरव्यू में उसे मुझसे बीस नंबर भी ज्यादा मिले तो भी सिलेक्ट कौन होगा? नहीं, मेरे कम है ना, ये वाला सिलेक्ट होगा क्योंकि इसके मुझसे ज्यादा नंबर थे। मतलब कि मेंस के नंबर ये डिसाइड करेंगे कि आपका सिलेक्शन होना है या फिर नहीं होना है। रैंक डिसाइड, वो इंटरव्यू के नंबर डिसाइड नहीं करते, वो तो केवल रैंक डिसाइड कर रहे हैं। क्या डिसाइड कर रहे हैं? रैंक। तो यहाँ जितने, अच्छा ए, एक आदमी चार सौ इकतालीस, एक आदमी के आठ सौ इकतालीस, सीधे सौ नंबर ज्यादा है, राइट। सौ नंबर जब ज्यादा है वो, तो वो अपने आप सौ नंबर की लीड लेके चल रहा है और फाइनल रेट में उसको अपने आप फायदा मिलेगा। तो इसलिए बार बार बोलते हैं कि ये तो क्वालिफाइंग हो गया, हमें सेलेक्ट कौन कराएगा? मेंस एग्जाम कराएगा। ये सत्रह सौ पचास नंबर की तैयारी है आपकी। किस नंबर की? सत्रह सौ पचास नंबर की। और देखो ये कट ऑफ ठीक ऐसे कम होती जा रही है। जो पीडब्ल्यूडी है वो केवल चार सौ पैंतालीस नंबर लाओ सत्रह सौ पचास में से, और आपको किसके लिए बुला लिया गया? इंटरव्यू के लिए। अब देखो असली कि यूपीएससी सीएसई में जो फाइनल सिलेक्शन हुआ है किसका? जनरल कैटेगरी का, वो किस नंबर पर हो गया? जिनके नौ सौ तिरपन नंबर थे, कितने में से? सत्रह सौ पचास ये, और इंटरव्यू कितने का? दो सौ पचहत्तर, कितने? पांच, दो हजार, दो हजार पच्चीस में से जिसके नौ सौ तिरपन नंबर आए हैं वो फाइनली है किस कैटेगरी में? कितने परसेंट मार्क्स?
सोच लो, 47, 48% मार्क्स ला के आदमी ऑल इंडिया टॉप चलो नहीं करेगा, लेकिन क्या हो जाएगा वो, और ये 50% जिसके होंगे वो ऑल इंडिया टॉप कर गया होगा। अभी आएंगे कि कैटेगरी वाइज टॉपर के कितने मार्क्स है, वो बाद में देगा वो। अगर आपने 47% मार्क्स लिया है तो आप किस कैटेगरी में सिलेक्ट हो रहे हैं? अच्छा, ये बहुत टफ एग्जाम लग रहा है या वास्तव में स्ट्रेटेजिकली एग्जाम है पूरा? बहुत टफ है नहीं ये, क्योंकि बहुत अच्छा टफ कौन सा होता है अब बताना, जिसमें 100 में से 98 सही करने हैं वो एग्जाम टफ है, या जिसमें 100 में से 38 करने हैं वो टफ है? 98। अच्छा, सच में ये बात हकीकत है कि एसएससी का मल्टीटास्किंग, सीजीएल, वो सच में टफ एग्जाम है, ये उतना टफ नहीं है। इसमें आपको क्या करना है, केवल उस पैटर्न को समझना है कि कैसे चीजों को आप डील कर सकते हैं, समझे? तो ये आप केवल 47 मार्क्स लाके, अच्छा ये देख लो कितने हैं, ये देखो, मतलब फाइनल रिजल्ट में क्या हो गया, अंतर आ गया ईडब्ल्यूएस और ओबीसी में। ओबीसी की कट ऑफ कम गई है किसके मुकाबले, ईडब्ल्यूएस के, ठीक है। 1919 नंबर पर क्या हो रहा है ओबीसी वाला, मतलब कि ओबीसी कैटेगरी में जितने बच्चे उन्हें लेने होंगे जिसके 1919 नंबर होंगे 2025 में से वो आदमी, ये तो और नीचे चला गया ना, चला गया कि नहीं चला गया, है ना, 20-30 नंबर का फर्क है, ये 20-30 नंबर का। ऐसे देखो ये कट ऑफ है आपकी फिर हर पर्सपेक्टिव में सबसे कम कहाँ पहुंच गए हैं आप, ये देखो। अब ये पीडब्ल्यू में देख लेना आप लोग, जो होते हैं डिसेबल, वो कौन कौन सा किस कैटेगरी में रखा है, उस हिसाब से जब आप तो, तो भरना पड़ता है। अगर डिसेबिलिटी है किसी भी तरह की, सुनने की है, देखने की है, कोई भी डिसेबिलिटी है, तो वो फॉर्म भरते हुए आपको देखना पड़ेगा, वो सर्टिफिकेट बनता है उसमें लिखा रहता है, उस पर्सपेक्टिव से ये मार्क्स मिलते हैं। बात समझ आई? तो 953 लाख आप क्या बन गए, सिविल सर्विस में सिलेक्ट हो गए। यहाँ 923, 900, 890, 891, ऐसे ऐसे करके देखो एससी के कंपेरेटिवली किसकी ज्यादा कट ऑफ गई है, ये देखो। और देखो यहाँ किसकी गई है फाइनल, ऐसा क्यों? मतलब वो सीट पे भी डिपेंड करता है कभी कभी कि सीट कम है, मान लो कि इस कैटेगरी के लिए सीट कम होंगी, इसके लिए और कम होंगी, तो बच्चे ज्यादा आ रहे होंगे तो फिर ज्यादा कट ऑफ वाला उन्हें लेना पड़ा। ये देखो यहाँ कम कम जा रही है, बट फाइनली ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ ज्यादा चली गई। क्यों? ईडब्ल्यूएस के लिए रिजर्व सीट कम होंगी और बच्चे अच्छा दिखा कर रहे होंगे तो उनको सीट को फिर उन्हें मार्क्स को बढ़ाना पड़ रहा है। बात समझ आई? तो इस पूरे खेल से समझ के आया UPSC के, हम्म हाँ वही वही ध्यान लगाओ, पूरा पूरा करो फोकस मेंस एग्जामिनेशन पे, ठीक है। अच्छा अब आप देखो कि कितने नंबर का गैप आया है इस सिलेक्शन में, हाँ 200 नंबर का आया है ना। अच्छा एक आदमी के 741 मार्क्स थे, है ना।
जनरल वाले को कितने नंबर चाहिए? दो का होता है, क्या उसको 200 नंबर मिलेंगे? हम्म? क्या उसको 200 नंबर मिलेंगे इंटरव्यू में? मतलब जो जर्नल केवल कट ऑफ वाले मार्क्स लाया है उसके बाहर होने का चांस 99% है। कितने परसेंट है? इसलिए कट ऑफ वाला गेम रखना ही नहीं है मेंस में। मेंस में हमेशा इतने नंबर लाने की कोशिश करो, इतना अच्छा राइटिंग स्किल करो कि इस अगर लाइन पर आप रहेंगे तो बस आपको केवल इंटरव्यू के लिए बुलाया जा रहा है, आपका सिलेक्ट होने का चांस है ही नहीं, क्योंकि इंटरव्यू में मुश्किल से 180 नंबर से ज्यादा देता नहीं, 190 नंबर, 200 तो बहुत बड़ी बात है, 275 में से, है ना। तो ये नहीं सिलेक्शन आपका होगा, मतलब कि केवल इंटरव्यू के बेसिस पर सिलेक्शन, सिलेक्शन कहाँ से होगा? हम्म, तो ये है। और यहाँ देखो आप ज्यादा गैप भी है, 1750 नंबर का है, तो ये आपको करना पड़ेगा। बात समझ आई? तो ये है Upsc का कट ऑफ फाइनल। क्या समझ आया इससे? हम्म हम्म क्या कह रहे हो?
ये जो पी डब्ल्यू डी थ्री वाला है तो उसके साथ मेंस में फाइव
कहाँ
टू सेवेंटी फाइव तक जाता है।
कहाँ कौन सा वाला? कोई वो, वो रिजर्व करता है, सीट पे डिपेंड करता है ना, क्योंकि जब फाइनल रिजल्ट बनाने वाले के लिए तो वो कर देते हैं, वो कोई इशू उसमें आप कुछ ऐसा क्लेम नहीं कर सकते, क्योंकि वहां उन्होंने ज्यादा बच्चे लेने होंगे और फाइनली उन्होंने ये कट ऑफ बनाई तो ज्यादा आ गए होंगे, अब फाइनली वो सीट उन्हें मजबूरी में कट ऑफ को ऊपर करना पड़ा है ना, तो वो चलता है। जैसे यहाँ भी ऐसा ही हो रहा है, पर ये सब ट्रांसपेरेंट है। आप पूछोगे तो वो आरटीआई के थ्रू आपको सब ट्रांसपेरेंट बता देंगे कि भाई हमने ऐसा क्यों किया है। फिलहाल ना तो ये मुश्किल है ना ये मुश्किल है, और फाइनल है। ये कौन सा रिजल्ट है? फाइनल ना, ये फाइनल मुश्किल है। हो रहे हैं, विद्वान नहीं है, जो सिलेक्ट हो रहे हैं वो बहुत बड़ी तोप नहीं है, बस उनके पास एनालिसिस है, उनके पास अप्रोच है, उनके पास स्ट्रेटजी है, उनकी नॉलेज बहुत ज्यादा जरूरी है कि हो, वो इन चीजों को समझ रहे हैं और इस पर्सपेक्टिव में क्या कर पा रहे हैं, वो अपनी तैयारी को इस अप्रोच के हिसाब से डील कर पा रहे हैं। इसलिए वो क्या हो रहे हैं, आप देखोगे जो लड़का सेलेक्ट जो टॉप आया है वो पहले से सेलेक्ट है आईपीएस है और वो ट्रेनिंग कर रहा है, उसके साथ पढ़ाई कर रहा है, मतलब कि उसको स्ट्रेटजी पता है। और स्ट्रेटजी क्या है जो मैं बार बार बोलता हूँ, number of revision, mock test, बात खत्म हो गया। उससे ज्यादा करने की आवश्यकता, हम लोग दिन रात किताब रहे हैं, बहुत ज्यादा परेशान होने की जरूरत है नहीं। समझ आई बात? तो ये समझ लो आप जिस जिस कैटेगरी में हैं, तो ये मान लो कि अगले साल 2024 में अगर देना है और आप जनरल हैं तो 38 गई है, तो ये मान लो कि बामुश्किल तो, और उम्मीद क्या है कि घटने का ही होता है क्या? हाँ, उम्मीद पिछली सीधा 8-9 नंबर कम, 8-9 क्वेश्चन कम हुआ है ये। पिछली बार शायद 44 कुछ था, ऐसे 44 या 45 था जनरल का, 8-9 क्वेश्चन कम हो गया, क्योंकि CSAT लगातार क्या करेंगे, वो टफ करने वाले हैं। तो फोकस कहाँ करो, CSAT पे करो और पूरी तैयारी पे करो। क्लियर बात? तो ये बात इतनी हुई। अब इंग्लिश मीडियम वाले जा सकते हैं, ठीक है, हटा दो इसको। हम हिंदी वाले फिर अपनी बात करेंगे जो पढ़ रहे थे, ठीक है।